सावन का महीना चल रहा है जारखन में सावन की धूम मची हुई है सावन के महीने में श्रधालियों के बाब धाम पहुचने का सिलसला लगता चारी है सावन में अब तक कुल 15,89,000 कावरियों ने बाबा वैदिनात को जलाबी शेक किया है टेंट सिटी में अब तक कुल 53,000 से ज्यादा कावरिया रुके हैं जिलाप्रशासन ने 200 वेंटिलेटर को यहाँ पर वालेंटियर है उनको लगाया गया है और इसके अलावा जिलाप्रशासन ने जो डिस्टिक टास्क फोर्स बनाई है वो भी शावन मेले में अच्छा काम कर रही है वही मेले के दौरान बेहत को जलाविशेग कर सके हैं और किस तरह से लगातार जो दो सेम सोंबारी है वो बहतर तरीके से निकली है हम देवगर उपाईक महोदय से समझने की कोशिस करेंगे सार अब तक जो शुधालों की संख्या रही है वो कितनी रही है तो अभी तक जो 26 जुलै तक जो है 15,89,000 लो से जो 2015 से जो लागो किया है कि वी आई पी यह जो आउट आफ टर्म दर्शन नहीं करना उसको यहां से अनुपालन किया जा रहा है जिसके वज़े से श्रद्दालों को किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं हो रही है इस पी देवगर भी हां मौजूद है इसे वी समझने की कोशित कर सर इस तरह के क्राउड मेनेजमेंट का आपका कहा जाए तो बतोर इस पी पहला अनुभव रहा होगा कि इस तरह से इतने शुधालू एक साथ कतार में लगते हैं कैसे आप लोग इसकी प्लानिंग करके और जो बैरिकेडिंग कराई जाती है वो बैरिकेडिंग बहुत इंपोर्टेंट होती है और पुराने लोगों के अनुभव को हम लोगों ने बहुत आत्मसाथ किया है पुराने ओफिसर्स को हम लोगों ने डिप्लोई किया है और आप देख सकते हैं कि उसका नतीजा यह है कि पुलिस, प्रशासन, पुराने अनुबव और नई उर्जा, इन सब के सम्मिस्रन से हम ने देख सकते हैं कि सही तरीके से हम लोग स्रधालों को जलारपन करवाने में कामियाब रहे हैं। पुलिस, अज़े तरह की कोई परिशानी नहों। अपने सह pocz होगी कैमरापरसं संजर टोपो के साद कुमार चंदन, जी मीडिया देवघर